हेलो, मेरा नाम है सागर और आपका फिर एक बार स्वागत है Sagar On Wheels में। मुझे उम्मीद है आपने टायर की पूरी सीरीज़ देख ही ली होगी। तो आज हम एक नए टॉपिक पे बात करने वाले हैं। बहुत सारे नए राइडर्स जब ये राइडिंग कम्युनिटीज़ में आते हैं तो वो कोशिश करते हैं खुद को साबित करने की, कोई रिकॉर्ड्स करने की या कोई सर्टिफिकेशन बेस्ड राइड्स करने की। तो ये ट्रेंड अक्रॉस India देखने को मिलता है और ये बहुत ही डेंजरस है। तो मैं पहले खुद का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा, इसके बाद हम अगले वीडियो में शेयर करेंगे कि आपको ये क्यों नहीं करना चाहिए। तो Iron Butt Association कैलिफोर्निया करके एक बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है जो ये राइड्स को सर्टिफाई करती है, जिसमें कि सैडल सोर होता है, Bunburner होता है, जिसमें आप 2400 किलोमीटर में 1600 किलोमीटर चलाते हैं तो उसे कहते हैं सैडल सोर। फिर करीब 36 आवर्स में आप 2400 किलोमीटर चलाते हैं, वो शायद है Bunburner. तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग उनके लेवल्स हैं। तो आप ये राइड्स करेंगे, फिर उसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंटेशन इन्हें भेजेंगे और फिर वहाँ से आपको सारा सर्टिफिकेट और वो बैज वो सब आता है। तो ये बात है 24 December 2015 की। तो बहुत टाइम हो गया मुझे करके, बट आज मैं ये शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि ये खुद के लिए भी एक डॉक्यूमेंटेशन है, खुद के लिए भी एक लॉग है कि तब क्या क्या हुआ था। क्या होता है अक्रॉस द पीरियड 8-9 साल के बाद आप सारी चीज़ें भूल जाते हैं। तो एक कोशिश है कि खुद भी याद रखूँ क्या क्या हुआ था और अपना एक्सपीरियंस आपके साथ भी शेयर कर सकूँ। तो Kolhapur में राइड बहुत सारे राइडर्स ने पहले भी की थी और ये एक अच्छी कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करती है कि क्या क्या करना चाहिए, आपको टोटल गाइडेंस मिलता है। तो इसी के लिए मुझे गाइडेंस मिला, वो था Omkar Budhale और Asim Wathare. तो इन दोनों की तो मुझे बहुत मदद हुई। तो सारे हम लोग ने पहले इसका Preparation एक महीने पहले से चला। बाइक से सम, बाइक पूरा ठीक से करने से लेके जो जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जो जो प्रोसेस होते हैं, रोड मैप डिसाइड करना, तो ऐसे बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। ओरिजिनली डिसाइड हुआ था कि हम लोग कम से कम 4 से 5 लोग होंगे, तो मैं पूरा Preparation करके रेडी था। बट ऐसे हुआ कि बहुत सारे लोगों को जम नहीं रहा था और वो लोग एक लेटर डेट पे करने वाले थे। बट जो एक एंग्जाइटी, एक एंटिसिपेशन में जो मैं रेडी हुआ था, तो मुझे तो बस करना ही था। तो मैं शुरू कर दिया अपना सोलो सैडल सोर। तो वो दिन था ईद का भी, तो मुझे एक बैकअप के लिए आसिम सर, ओमकार ये आने ही वाले थे। बट क्योंकि ईद था इसके लिए वो लोग लेट ज्वाइन करने वाले थे। अपने सुबह के सारे जो होते हैं चीज़ें करनी होती है ईद के लिए, वो आसिम सर करके फिर ज्वाइन करने वाले थे। तो 24 December 2015 को सुबह 5 बजे मुझे स्टार्टिंग पॉइंट पे आया था मेरे साथ ओमकार। तो हम लोग Kolhapur से फ्यूल पंप्स ढूंढ रहे थे क्योंकि सुबह के पाँच बजे सारे फ्यूल पंप्स थे बंद। और ऐसे कर करके हम पहुँचे कागल तक। फिर कागल में एक फ्यूल पंप था, बट उसमें भी उनका अटेंडेंट सोया था। हम लोगों ने काफ़ी टाइम नॉक किया, फिर वो आदमी आया। फिर हमने आ, वो फर्स्ट रिसिप्ट और ओडोमीटर का रीडिंग ये क्लिक किया। तो यहाँ से हमारी राइड होती है ऑफिशियली शुरू। तो इसका रिकॉर्ड मेंटेनेंस का तरीका ये है कि आपको हर 200 से 250 किलोमीटर के बाद आपके ओडोमीटर की रीडिंग और एक डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक रिसिप्ट होती है उसका फ़ोटो लेना है। तो उस पर डेट, टाइम और आपका सब्सिक्वेंट ओडोमीटर रीडिंग, ये से आपके पास हर 200-250 किलोमीटर के बाद रिकॉर्ड बनता है। तो अगर आप 1600 किलोमीटर चला रहे हैं तो करीब करीब आपका एक आठ से दस बार ये काम होने ही वाला है। आप फ्यूल अप करेंगे, ओडोमीटर के साथ इसका रिसिप्ट फ़ोटो खींचेंगे। तो मेरा रूट था Kolhapur से Rasipuram और फिर वहाँ से वापस Kolhapur. Rasipuram जो है ये Salem के पास आता है। Salem और Salem है बैंगलोर के आगे। तो सुबह तो निकल गए थे, कागल में हमारा राइड शुरू भी हुआ। फिर मैं निकल गया और फिर ओमकार अपने घर, और फिर मैंने अपनी सोलो सैडल सोर शुरू कर दी। तो पहले का सारा डिस्टेंस काफ़ी रूटीन आराम से ही चल रहा था। बाइक एक कॉन्स्टेंटली 115-120 के स्टेडी स्टेट में चला रहा था। बस डिस्टेंस चलाना है, फ़ोटो खींचना है, ऐसे ही चलता रहा। हुबली धारवाड़ का सेक्शन आया जहाँ पे रोड सिंगल था, वहाँ पे थोड़ी दिक्कत होती है, वो सब हुआ। फिर जैसे मैं बैंगलोर की तरफ पहुँच रहा था, 25 December को होती है क्रिसमस, 24 को थी ईद। तो ये एक लॉन्ग बोलते हैं ना हॉलीडे का टाइम था। तो इसके लिए रोड की राइट साइड में पुणे की तरफ जाने वाला मुझे ट्रैफिक बहुत नज़र आ रहा था। तो मुझे पता था कि आने के टाइम मुझे बहुत ट्रैफिक मिलने वाला है। और ये सारा का सारा जो ट्रैफिक है ये मैंने काफ़ी पहले ही नोटिस करना शुरू किया था जब मैं राइड के कुछ 400 किलोमीटर हुए थे, जब मैंने चित्रदुर्ग पास किया था। तो उसके बाद मैं पहुंचा नीलमंगला, फिर नाइस रोड पे गए। नाइस रोड से इलेक्ट्रॉनिक सिटी तक थोड़ी ट्रैफिक मुझे मिली, बट वो ठीक ठाक थी। हम लोग मोटरसाइकिल पे लेफ़्ट राइट जाके निकल जाते हैं। नाइस रोड ख़त्म होने के बाद होसूर, ये सारा इलाका होने के बाद मैंने पहली बार चाय और बिस्किट खाया। तो इस पूरे राइड में मैंने कुछ भी नहीं खाया था, बस थोड़ा चाय बिस्किट, आगे भी जाके एक दो जगह पे चाय पीना, ग्लूकोवीटा के बहुत सारे टैबलेट्स और बहुत सारा पानी। मेरे हाइड्रा पैक में दो लीटर्स थे और मैंने जो टैंक बैग था मेरा उसको मेरे पीछे के सीट पे लगाया था, उसमें बेसिक टूल सेट था, पानी के और दो लीटर पानी, बाकी मेडिकल किट, छोटे मोटे स्पेयर पार्ट्स, ये जो मुझे राइड में कभी कुछ इमरजेंसी आए तो लगेंगे, ये सारी चीज़ें थी। और एक सैंडविच था, एक नॉर्मल एक पीनट बटर बटर वाला। तो बस इतना ही था मेरे पास। बट पूरा दिन मैं सिर्फ ग्लूकोवीटा यानी कि जो बेसिकली शुगर होता है वो खा के ही मैं बाइक चला रहा था। फिर हुआ ये कि आ, Salem के थोड़ा पहले एक ऐसा पॉइंट आया जहाँ पे रोड राइट साइड में कर्व हो रहा था। आ, बताने के लिए काफ़ी वाइड हाईवे था और यहाँ पे कार थी और मैं इस लेन में यहाँ पे था और पता नहीं इस कार के आगे कोई ट्रक था, ये अचानक से मेरी लेन में घुस गया और ये काफ़ी हाई स्पीड पे हुआ। और इस वक्त मैं रोड के लेफ़्ट सेक्शन में ग्रेवल में चला गया। ग्रेवल में जाते ही आप जब ब्रेक करते काफ़ी स्पीड था, एक सौ के ऊपर ही था मैं। मैंने पीछे का ब्रेक प्रेस किया तो पीछे का ब्रेक पूरा हुआ अंदर एंटर। पीछे के ब्रेक को बिल्कुल नहीं था प्रेशर, मतलब वो इतना पैनिक मोमेंट था। बट थैंकफुली थोड़ा सा आ, क्या बोलेंगे, मतलब हाँ खुद को संभाल लिया, गियर डाउन किया, पीछे का भी लॉक हुआ और उसमें स्लाइड थोड़ा सा हुआ और वापस रोड पे कैसे तो मैं आया। तो ये मेरे लिए बहुत क्लोज कॉल था, ये राइड का पहला सीरियस और मेजर क्लोज कॉल था। फिर आगे जाके देखा, एक जगह पे रुका और देखा तो मेरा ब्रेक का कैलिपर पूरा ओपन है। तो हुआ ये था कि जो दो बोल्ट होते हैं पीछे के ब्रेक कैलिपर को, मैंने ब्रेक कैलिपर का काम करवाया था और वो बोल्ट्स टाइटेंड नहीं थे, तो पीछे का ब्रेक में से सारा जो ब्रेक फ्लूइड होता है वो सारा रिम के ऊपर गल के पीछे का ब्रेक मेरा हंड्रेड परसेंट फेल हुआ था। और ये हुआ था करीब राइड में साढ़े छः सौ सात सौ किलोमीटर के बाद। अब और मुझे करनी थी आ, करीब करीब 900 किलोमीटर और राइड, वो भी बिना पीछे के ब्रेक पे। थैंकफुली यहाँ पे जो ट्रेनिंग होती है आपको वो आती बहुत काम आती है। मैं इसी रोड पे बहुत साल पहले कोयम्बतूर गया था और मैंने अपेक्स के थ्रू ट्रैक पे ट्रेनिंग किया था। तो इसमें आपको जो एक कॉमन हैबिट होती है कि पीछे का ब्रेक मारने की, वो कम होती है और आप फ्रंट ब्रेक पे पूरा बाइक चला सकते हो। तो इस वजह से मैं अपनी आगे की राइड पूरी सिर्फ फ्रंट डिस्क ब्रेक पे ही कंटिन्यू कर सका।
ये जो सारा आपको मैं ब्रेक के बारे में बता रहा हूँ, ये मेरी नॉन एबीएस मोटरसाइकिल जो कि पल्सर 220 है उस पर हो रहा है। तो मेरे पास कोई एबीएस या ये कोई ऑप्शन नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने ब्रेकिंग स्किल के ऊपर करने वाला काम है। तो इसके बाद आया Salem. Salem के बाद थोड़े ही आगे आता है Rasipuram, जहाँ पे मुझे यू टर्न लेना था। यू टर्न लेते समय मैंने अपना एक आखिरी एक रिसिप्ट और वहाँ का फ़ोटो जहाँ पे हम लोग यू टर्न लेते हैं वहाँ पे उस फ्यूल पंप पे ले लिया और फिर एक पंद्रह मिनट रुक गया, क्योंकि मैं कहीं पे भी पाँच से दस मिनट से ज़्यादा रुका नहीं था। यहाँ भी मैं सिर्फ पंद्रह मिनट रुका था और इस पॉइंट पे नज़र आ रहा था हाफ Journey अपनी हो गई है। तो मैं निकला था अराउंड फाइव थर्टी और मैं दोपहर के थ्री थर्टी को अपनी हाफ Journey मैंने कंप्लीट कर ली थी, यानी कि करीब दस घंटे में। तो ऐसा होता है कि आपको स्टार्टिंग में थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना है, बाद में आप थोड़ा सा स्लो डाउन हो सकते हैं और बाद में ट्रैफिक मिलती है, रात होती है, तो इन कंडीशंस के वजह से आपको थोड़ा स्लो होना ही पड़ता है। और मुझे ये भी पता था कि आते हुए ट्रैफिक बहुत मिलने वाली थी। तो बैंगलोर की तरफ मैंने अपना रिटर्न ट्रैवल शुरू किया और बैंगलोर से एक सौ किलोमीटर पहले ही ट्रैफिक बहुत बढ़ गया और ट्रैफिक बहुत हैवी हो गया था, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया लॉन्ग वीकेंड टाइप था, थोड़ा सा दो तीन छुट्टियां कंबाइन आ रही थी, न्यू ईयर भी पास में था, तो लोग बड़ी छुट्टी लेके बाहर निकल पड़ते हैं। तो बैंगलोर से पुणे की तरफ जाने वाला ट्रैफिक बहुत था। इनफैक्ट नाइस रोड का जो टर्न है वो तो मेरा लेने से थोड़ा ही बच गया, मतलब मैंने ले ले लिया, बट मैं वहाँ पे भी शायद सीधा चला जाता और मुझे बैंगलोर के फुल ट्रैफिक में से पास करना पड़ता, और अगर ऐसा होता तो शायद Saddlesore मेरा कंप्लीट भी नहीं होता। तो नाइस रोड पे मैं गया, ये पूरा पूरा सेक्शन बहुत ट्रैफिक मिला, बस बैंगलोर के ट्रैफिक में से व्यू करके खुद को बाहर निकाला। जो मेरे लिए बैकअप आए थे वो चित्रदुर्गा में ऑलरेडी आके रुके थे, करीब शाम के आठ बजे ये सब मेरे लिए आके रुके थे। तो बैंगलोर पास किया और हमारा रूटीन चल रहा था। और चित्रदुर्ग में मेरे लिए आए थे हमारे तीन दोस्त, आसिम सर, Santosh Sharma सर और Omkar Budhale. तो ये तीनों को मिलके बहुत ही राहत मिली। अंधेरा भी हो गया था, वो लोग अपने आई ट्वेंटी में आए थे और आ, क्या बोलेंगे ना कि ऐसे रिलैक्स स्टेट ऑफ माइंड में मैं चला गया, जो कि नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। और फिर उन्होंने मुझे रेड बुल और वो सब ऑफ़र किया। मैंने कहा, क्योंकि मैं इसके पहले कभी रेड बुल लेता नहीं था तो मुझे पता नहीं था ये क्या चीज़ है और मैंने नहीं लिया। फिर मेरे टिफ़िन में जो एक पीनट बटर सैंडविच था वो मैंने खा लिया और राइड शुरू किया। धारवाड़ के पास मुझे बहुत नींद की तेज़ झपकी आने लग गई, तो जो फ्यूल स्टॉप पे मैं रुका तब मैंने उनको बताया कि मुझे नींद आ रही है, मैं देखता हूँ रेड बुल पी के।
और रेड बुल पीने के बाद जो मुझे ड्रास्टिक डिफरेंस फील हुआ, जो मेरी नींद कहाँ गायब हो गई, ये मेरे लिए रेड बुल के बारे में फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था। मैं इस ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा, लेकिन जो रियल है वो रियल है, तो ये काम करता है। तो ऐसे राइड शुरू थी। एक साथ ही साथ एक तभी महिंद्रा मोजो थी, एक महिंद्रा मोजो पे भी एक राइडर रात को ट्रैवल, एक्चुअली मुझे इस राइड के अराउंड पैरेलल बहुत राइडर्स थे, लेकिन मैं बहुत हाई पेस पे चला रहा था। अ, थोड़ा रिस्की होता है लेकिन काफ़ी हाई पेस पे चलाना पड़ता है। तो वो सारे नाइन्टी हंड्रेड पे थे और मैं वन ट्वेंटी के अराउंड काफ़ी कॉन्स्टेंटली चला रहा था, तो मैं हर थोड़े डिस्टेंस के बाद उनसे आगे निकल जा रहा था। तो ये महिंद्रा मोजो पे राइडर था, वो शायद बेलगांव या कहीं पे रुकने वाला था, तो हम पैरेलली चला रहे थे। आ, मैं काफ़ी सारे व्हीकल्स के आ, जो अच्छे हेडलाइट वाले कार्स थे उनके रेफरेंस में चला रहा था। और एक पॉइंट ऐसा आया कि ये हुबली धारवाड़ के बीच का एक सेक्शन है जहाँ पे दो कॉन्जिक्यूटिव स्पीड ब्रेकर, फिर रोड, फिर दो कॉन्जिक्यूटिव स्पीड ब्रेकर, ऐसा एक पैच था। और उस मैं क्योंकि ऐसा ऑब्लिक चला रहा था, उस महिंद्रा मोजो वाले ने बाइक अपनी स्लो की और मुझे वो रियलाइज़ नहीं हुआ कि सामने दो स्पीड ब्रेकर्स है। और मैं काफ़ी मतलब उस स्पीड ब्रेकर के पास मैं देखा, अरे ये बाइक उसके पीछे के ही चलेगी, और मैं बहुत कस के वो स्पीड ब्रेकर को हिट किया। स्पीड ब्रेकर को हिट करके हवा में जैसे ही उड़ा, उसके बाद लैंड होते ही वापस से दो स्पीड ब्रेकर्स हिट हो गए। मतलब कांस्टेंट बोलेंगे ना, मतलब इतना शॉकिंग था मेरे लिए, काफ़ी हिल गया था मैं। थोड़ा आगे जाके लेफ़्ट में रुक गया, क्योंकि जो मेरे पीछे आई ट्वेंटी में आ, मेरे फ्रेंड्स थे, उन्होंने भी देखा कि उनको पीछे से मेरा आगे का टायर नज़र आ रहा था, मेरा पीछे का टायर काफ़ी हवा में ऊपर था। तो ये मेरा इस राइड का बहुत मेजर सेकंड कॉल था। आ, मुझे अभी भी काफ़ी उसके डिटेल्स काफ़ी शार्पली याद है क्या सब हुआ था। और फिर थोड़ा सा रिलैक्स किया, थोड़ा सा पेस जो रात को एक वन ट्वेंटी एट के अराउंड कर रहा था वो थोड़ा सा ड्रॉप किया और रिटर्न शुरू किया। Kolhapur से चालीस किलोमीटर पहले निपाणी घाट में मुझे फिर से थोड़ी थोड़ी सी नींद महसूस होने लग गई थी, बट अभी फिर से रेड बुल और ये सब करने से बेटर है, मैं सोचा कि अभी स्ट्रेच कर लेते हैं। और फिर हम आगे पहुँचे। मैगडी के पास बहुत सारे राइडर्स, करीब आठ दस राइडर्स रुके थे जस्ट रिसीव करने के लिए कि हाँ सैडल सोर कंप्लीट हुआ है करके। तो बट कोई भी रास्ते में फ्यूल पंप या एटीएम कुछ खुला नहीं था। तो मैंने थोड़ा आगे जाके शायद यूटीआई बैंक का एक एटीएम है, वहाँ पे जाके फ़ोटो खींचा और उस पर भी टाइम और डेट आता है। तो वो था मेरा लास्ट रिसिप्ट और वो ओडोमीटर के अगेंस्ट खींच लिया। तो इस तरह से 1650 किलोमीटर्स कुछ 22 आवर्स मैंने कंप्लीट कर लिया था अपने पल्सर 220 पे। तो ये था एक टोटल मेरा एक्सपीरियंस। फिर मैं सीसीडी गया, सारे दोस्तों से मिला, ब्लैक कॉफ़ी पिए हम और फिर मैं घर पे चले गया। अगले दिन करीब मुझे आठ से नौ बजे रात को हम लोग दो ढाई बजे मैं पहुंचा था Kolhapur, बट अगले दिन आठ नौ बजे तक मुझे नींद ही नहीं आ रही थी क्योंकि मेरे मोटरसाइकिल में लाउड एग्जॉस्ट था और वो कांस्टेंट वाइब्रेशन मोटरसाइकिल पे मूवमेंट में रहने के बाद काफ़ी हिल गया था मैं। तो नींद भी तो अगले दिन काफ़ी, और जो बाद में भी नींद आई वो काफ़ी ब्रेक्स में आई, दस से ग्यारह बजे सोना, फिर दो से तीन, ऐसे करके अगला दिन भी थोड़ा लूज़ ही गया मेरा। इस एक्सपीरियंस के थ्रू मैं कोई भी तरीके से सैडल सोर, Bunburner ये कोई तरह के राइड्स या रिकॉर्ड राइड्स को प्रमोट नहीं कर रहा, ये मैं काफ़ी क्लियर करना चाहता हूँ। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि ये राइड्स क्यों नहीं करनी चाहिए और इसमें क्या-क्या इश्यूज़ है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको ये एक्सपीरियंस सही में लगा होगा कि हाँ यार ये सुनने में मज़ा आया, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए आप और क्या नया सुनना चाहेंगे, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.